सही देख भाल ना होने पर पशुओं में काफी समस्याइं आ जाती हैं जैसे कि पशुओं का कमजोर होना, बांजपन की समस्या और दूद उत्पादन में कमी कमजोर पशु पशुओं के कमजोर होने का मुख्य कारण है पशुओं के पेट में कीडों का होना यह कीडे मुख्य तर तीन प्रकार के होते हैं गोल कीडे, चप्ते कीडे और फीता कीडे यह कीडे चारे के द्वारा पशु के सरीर में जाते हैं और पशु के शरीर में विक्सित होते हैं पशु के शरीर में यह कीडे अंडे देते हैं जो गोबर के साथ बाहर आते हैं पुनह यह अंडे चारे के द्वारा पशुओं के शरीर में जाते हैं और ये चक्र चलता रहता है। पेट के कीडे करीब 30 से 40 प्रतिशत तक चारा खा जाते हैं और पशु का खून चूसते हैं जिसकी वजय से पशु कमजोर हो जाता है तथा दूद उत्पादन भी घट जाता है। पशु के पेट में कीडों के मुख्य लक्षन पशु का कमजोर होना, खुरदरी तवचा, आग से पानी आना, बदबुदार गोबर ये सभी पेट के कीडों के मुख्य लक्षन हैं। पशु के पेट के कीडों का संपून सफाया करने के लिए आपको चाहिए एक आदर्श प्रमी नाशन, इंटास का फेंटास। पेंटास पेट के सभी तरह के कीडों के लिए अत्यंत प्रभावशाली दवा है। पेंटास गर्बवती पशुओं के लिए भी सुरक्षत है। पेंटास डेड़ ग्राम और तीन ग्राम में उपलब्ध है। अपने पशुओं को हर तीन महिने पर पेंटास खिलाईए और निश्चिंत हो जाईए। आईए अब पशुओं की दूसरी सबसे बड़ी समस्या की चर्चा करें। पशुओं में बाज़पन की समस्या। पशुओं में बाज़पन का मुख्य कारण है खनीज तत्व तथा विटामिन्स की कमी। खनिज तत्वं तथा विटयमिन्स का मुख्य श्रोत है चारा。 परंतु मिट्टी की उर्वकता कम होने के चलते, चारे में दिन प्रति दिन खनिज तत्वं तथा विटयमिन्स की कमी होती जा रही है. बांजपन मुक्यतत तीन प्रकार के होते हैं बच्चियों का समय से तैयार ना होना पशु का समय से गर्मी में ना आना बार बार गर्बाधान करने पर भी पशु का ना ठहरना इन सभी समस्याओं से बचने के लिए आपको चाहिए एक आदर्श और शक्ति शाली खनिज मिश्रन मिन्फा गोल्ड इन्टास का मिन्फा गोल्ड अत्यंत आधुनिक चिलेशन तक्नीक से बना खनिज मिश्रन है मिन्फा गोल्ड का पाउडर सबसे बारीक होने के कारण पशु के आतों में अधिक से अधिक अवशोशित होता है मिन्फा गोल्ड सभी तरह के खनिज तत्व तथा विटामिन्स की पूर्ती करता है मिन्फा गोल्ड क्रोमियम युक्त है क्रोमियम एक ऐसा तत्व है जो पशुओं को समय से गर्मी में लाने के लिए अत्यंत आवशक है मिन्फा गोल्ड एक किलो दो सो ग्राम, छे किलो तथा तीस किलो के पैक में उपलब्द है अपने पशुओं को रोजाना तीस से पचास ग्राम मिन्फा गोल्ड खिलाईए और पशुओं की प्रजनन शम्ता को बढ़ाईए आईए अब पशुओं की तीसरी सबसे बड़ी समस्या की चर्चा करते हैं दूद उत्पादन में कमी दूद में केल्शियम अधिक मात्रा में उपलब्द होता है हर सौ मिली लीटर दूद में 123 मिली ग्राम केल्शियम होता है यह केल्शियम दूद के द्वारा पशुओं के शरीर से आता है अधिक दूद देने वाले पशु के शरीर से अधिक केल्शियम बाहर आता है यदि हम पशु के शरीर से निकले केल्शियम की भरपाई नहीं करते हैं तो पशु के शरीर में केल्शियम की कमी हो जाती है जिसके कारण पशु की दूद उत्पादक्ता खट जाती है पशू की दूद उत्पादक्ता बढ़ाने के लिए आपको चाहिए इंटास का कैल शक्ति कैल शक्ति एक आदर्श तरल कैल्शम आहार है कैल शक्ति में दूद वर्धक औशदी जैसे की सतावरी और जिवन्ती है जो थन में दूद के उत्पादन को बढ़ावा देती है कैल शक्ती कैल्शम और फॉस्फरस की समुचित मात्रा प्रदान करती है कैल शक्ती में पीपली है जो अधिक से अधिक कैल्शम का आतों में अवशोशन करवाती है कैल शक्ति आम के मज़ेदार स्वाद में है जो पशु बड़े चाव से खाते हैं कैल शक्ति 500 मिली लीटर, एक लीटर, धाई लीटर, पांच लीटर, साड़े साथ लीटर और दस लीटर के आकरशक पैकों में भी उपलब्ध है अपने पशुओं को हर रोज 100 मिली लीटर कैल शक्ति पिलाएं कैल शक्ति पशु के दूद उत्पादन बढ़ाने का संपूर समाधान है अच्छे पशु पालन के लिए तीन आसान उपाई याद रखें हर तीन महिने में पशु के पेट के कीरों की दवा फिंटास खिलाएं हर रोज अत्यंत आधुनिक तक्नीक से बना आदर्श खनिज मिश्रण मिन्फा गोल्ड खिलाएं और पशुओं की प्रजनन शमता बढ़ाएं पशुओं की दूद उत्पादक्ता बढ़ाने के लिए रोजाना कैल शक्ति पिलाएं पशुओं के बेहतर स्वास्त और पशुपालन में अधिक मुनाफे के लिए इस्तमाल करें इंटास के उत्पाद, फेंटास, मिन्फा गोल्ड और कैल शक्ति